फ्रेंड्स, हमारे किचन में आज बहुत ही हेल्दी सब्ज़ी बन रही है जो बीपी को भी कंट्रोल करती है। आप जान रहे होंगे इसे कहीं-कहीं सहजन के नाम से, कहीं ड्रमस्टिक और मोरिंगा। साउथ में लोग इसे डेली अपने डाइट में शामिल करते हैं, पर नॉर्थ इंडिया में कम, जब सीज़न होती है तभी लोग एक दो बार बनाते हैं। पर इतनी टेस्टी सब्ज़ी है ये कि बहुत ही अच्छी और हेल्दी भी है। इसे अगर आपको ब्लड शॉर्टेज हो, प्रेगनेंसी है, हार्मोनल कोई इम्बैलेंस है और लीवर की प्रॉब्लम है तो ज़रूर आप सहजन के लीव्स, उसकी फूल और उसका फल और उसके बीज के तेल का प्रयोग कर सकते हैं। बहुत से काम ये आता है, इसकी छाल भी उपयोग में लाई जाती है। चलिए आज हम आपको बहुत ही टेस्टी सहजन की सब्जी बनाना बताएंगे, जिसे आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे। बहुत ही इजी है। आप इसे रसेदार बनाकर दाल चावल के साथ या चावल और बीट इसकी सब्ज़ी एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है, आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। अगर गर्मी के सीज़न में आप सहजन एक से दो बार खा लेते हैं तब आपको कभी भी चिकन पॉक्स नहीं होगा। चिकन पॉक्स का ये रामबाण इलाज है। इसके लिए हमने देखिए तेल लिया है एक पैन में, उसमें जीरा का थोड़ा सा तड़का डाल दिया है। इसके बाद हम दो प्याज लेंगे, रफली चॉप है, मीडियम साइज़ की प्याज है और दो लोगों की सब्जी बनानी है। अब हम इसे अच्छे से भूनेंगे प्याज को। प्याज अच्छे से भुन जाए तब हम इसमें, इसमें एक आलू डालेंगे और मीडियम साइज़ की आलू है, आप चाहें तो एक की जगह दो भी डाल सकते हैं। इन्हें हमने थोड़ा मोटा-मोटा काटा है डाइसेस में, क्योंकि पतला सहजन के साथ गल जाएगा। अब आलू को भी हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। प्याज गोल्डन ब्राउन होने से पहले, यानी ट्रांसलूट हो प्याज, तभी आपको आलू डालनी है। इसके बाद स्वादानुसार नमक और हल्दी भी डाल लीजिए और इन्हें थोड़ा भून लीजिए। हमें हल्की आंच में इन्हें भूनना है। और उसके बाद आप इसके अंदर हरे प्याज का सागा मेरे पास था तो मैंने डाल दिया, अगर नहीं है तो मत डालिएगा, अगर डालेंगे तो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी ये रेसिपी बनेगी।
अब इसे भी हम भून लेंगे दो से तीन मिनट। इसके बाद लहसुन, धनिया, अदरक और मिर्चा का एक चम्मच पेस्ट हमने डाला है। एक से डेढ़ चम्मच धनिया और आधा चम्मच गरम मसाला, यानी आप करी पाउडर कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, डेढ़ चम्मच। इसके बाद थोड़ा सा पानी हमने डाला, नहीं तो हमारा जो मसाला है वो जल सकता है। बहुत अच्छी टिप्स है, जब भी आप सूखे मसाले यूज़ कीजिए या तो उन्हें भिगो लीजिए या थोड़ा देर भूनने पे थोड़ा सा पानी डाल लीजिए, तब मसाले आपके जलेंगे नहीं। अब इसमें हमने कश्मीरी चिली का पाउडर डाला है और उसके बाद हमने सहजन काटा है। ये हमने पतला पतला जो सहजन था उसे काट के डेढ़ इंच की हमने काटी है इसके टुकड़े और फिर इन्हें अच्छे से हम एक से डेढ़ मिनट भून लेंगे। यानी थोड़ा सा इसे हमें भूनना ज़रूरी है, नहीं तो कच्चापन इसके अंदर आएगा। आप अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो दो से तीन मिनट भी भून सकते हैं। इसके बाद हम इसके अंदर डेढ़ कटोरी पानी डालेंगे, यानी पूरा हाफ लीटर पानी हम डाल रहे हैं, क्योंकि इसे हमें पकाना है और थोड़ा सा रसा रखना है। तो हम अब इसे पकने के लिए ढककर छोड़ देते हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और हमारा देखिए सहजन पक चुका है। अब हम इसके अंदर टमाटर डालेंगे। तो कुछ टमाटर हमारे पके हुए हैं, छोटे वाले टमाटर हैं और कुछ कच्चे। इन दोनों को मैं डाल दूंगी। छोटे-छोटे हैं तो पक्के और कच्चे टमाटर डाल दे रहे हैं, जिससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा होगा। और जब ये गल जाएं थोड़ा सा तो फिर हम इन्हें मिक्स कर देंगे चलाकर। पहले मैंने इसलिए नहीं मिक्स किया था। ध्यान रखिएगा, टमाटर डालने से पहले आप ज़रूर चेक कर लीजिए कि आपकी आलू पकी हो, नहीं तो ये खटास के कारण पकने का प्रोसेस रुक जाता है सब्ज़ी का। तो इसलिए हमें बाद में ही टमाटर डालने चाहिए, या तो पहले मसाले में भून के फिर उसके बाद हम टमाटर का यूज़ करेंगे तो सब्जियां अच्छे से पक जाएंगी। फिर हमने इसमें काफ़ी मात्रा में धनिया डाला है, ये भी हमारे बगीचे की ही है और ऑर्गेनिक गार्डन है हमारा, बहुत ही सुंदर। उसमें हम बहुत सी सब्जियां उगाए हैं और टेस्टी सब्जी सर्विंग के लिए तैयार है। और इस तरह की टेस्टी रेसिपी आप एंजॉय कर सकते हैं। Thank you.